स्टोरी टाइम E.N.D.I. उत्तरब्रदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ आज हम बच्चे इंग्लिश में कॉल्मर्सेशन सीखेंगे So, लेट्स टॉक Good afternoon, ma'am Good afternoon, children. Please sit down Thank you, ma'am बच्चों, कल हमारे स्कूल में डॉक्टर्स की टीम आएगी आप सबका चेक अप होगा जी, ma'am डॉक्टर लोग एक बार और आए थे Yes, you are right, शिखा Ma'am, उस बार डॉक्टर अंकल ने कहा था कि मेरा वेट बहुत कम है तब से जैसा उन्होंने कहा था वैसे ही मैं रोज समय पर और अच्छे से खाना खाता हूँ Very good, ma'am What is the matter? क्या बात है बच्चों? Aisha, stand up आप बताओ Ma'am, डॉक्टर अंकल कुछ ग्वेशन्स इंग्लिश में पूछते हैं और जब हम समझ नहीं पाते तो वह हिंदी में पूछते हैं जी, ma'am हमें भी उनकी बातों का जवाब इंग्लिश में देना है अच्छा, तो ये बात है चलो, आज हम कुछ बाते सीख लेते हैं कल जब डॉक्टर आएंगे तो आप लोग भी इंग्लिश में खूब आंसर्स दे ना ओके, ma'am बच्चों, अगर कोई आप से पूछे what is your name आपका नाम क्या है तो आप क्या कहेंगे ma'am, मेरा नाम शिखा है you are right but we will reply in English हम इंग्लिश में ही reply करेंगे my name is शिखा repeat after me मेरे बात सब repeat करें my name is is my name is my name is फिर अपना अपना नीम बोलना है जैसे my name is गौरिका अब शिखा आंसर करेगी what is your name ma'am, my name is शिखा very good my name is शिखा ये तो बहुत आसान था now, अरुन विल से अब अरुन आंसर करेंगे my name is अरुन शाबाश अब मैं एक और क्वेशन पूछती हूँ how old are you यानि की आप कितने साल के हो इसे हम इंग्लिश में कहेंगे I am six years old I am six years old I am six years old और जो बच्चे seven years के हैं वो कहेंगे I am seven years old okay ma'am I am six years old very good करन thank you ma'am अब क्या हुआ ये हसी क्यों हो रही है ma'am आईशा कहे रही है की old का मतलब बूढ़ा होता है ma'am मेरे पापा ने मुझे बताया दादा जी और दादी जी old हैं यानि बूढ़े हैं आपके पापा ने सही कहा old का मतलब बूढ़ा होता है लेकिन अगर कोई कहे how old are you तो इसका मतलब आप कितने बड़े या कितने साल के हो अच्छा मतलब बूढ़ा वाला old नहीं yes, you are right अब मैं next question पूछूंगी और देखते हैं कौन मुझे इसका मेनिंग हिंदी में बता पाता है okay ma'am what is your mother's name ma'am मैं बताऊ yes, Vidya ma'am mother यानी ma'am what is your mother's name मतलब आपकी mother का नाम क्या है very smart Vidya ma'am मेरी mother का नेम मनू है okay इसे हम इंग्लिश में कहेंगे my mother's name is Mrs. Manu all of you will repeat after me my mother's name is my mother's name is this sentence के end में अपनी अपनी मदर का नाम बोलना है Shikha what is your mother's name ma'am my mother's name is Mrs. Asha very good Shikha now Karan what is your father's name ma'am my father's name is Mr. Gaurav Sachdeva Shikha what is your father's name ma'am my father's name is Mr. Deepak अच्छा अब देखते हैं कौन सभी questions के सही answers देता है ma'am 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 अरे वा एक एक करके सुनते हैं let's start with ma'az ma'az please stand up what is your name my name is ma'az what is your mother's name my mother's name is Mrs. Shahina very good ab batao what is your father's name my father's name is Mr. Naseem very good ma'az now tell me how old are you I am six years old very good सब समझ के न yes ma'am तो कल जब डॉक्टर आएंगे तो आप सब confidently बात करना okay ma'am I am you ma'am I Jim how to link music it V झाल झाल